So hey guys, welcome back to my another video. मैं पल्लवी, पल्लवी के वॉइस में आप लोग का स्वागत है। तो मैंने आज अंशु का वीडियो देखा, तो आपको बहुत लोग को नहीं पता होगा कि अंशु कौन है, तो मैं बता देती हूँ। अंशु वो है जो सचिन की बहन के नाम से जानी जाती है यूट्यूब पे। अभी सचिन की फैमिली वाले ने उनकी शादी की थी, काफ़ी यूट्यूब पे जल्दी फेमस भी हो गई, बहुत लोग जानते हैं। बहुत जल्द उनका एक लाख भी होने वाला है। अभी शादी को उनको लगभग एक महीने हो गए होंगे और ज़्यादा दिन नहीं हुआ, उनको बहुत अच्छी पहचान भी मिल गई है। तो और अंशु के बारे में थोड़ा और मैं डीपली बता देती हूँ कि अंशु इतना परेशान क्यों रहती है, अंशु को ऐसा क्या हुआ कि अंशु शायद से अपना ससुराल छोड़ने की बात कर रही हैं। तो पहले उनके पापा मम्मी के बारे में बताती हूँ। तो उनके पापा जो थे ना, कोरोना काल में ही मम्मी उनकी पहले कोरोना काल में एक्सपायर हो गई। उसके कुछ समय बाद उनके पापा का भी देहांत हो गया। शायद अंशु का कहना था कि टेंशन लेके, क्योंकि उनकी मम्मी जब गुजरी तो उनके पापा उनके मतलब उनके ही टेंशन में रहते थे, बहुत परेशान रहते थे। और फिर उनके पापा मम्मी चले जाने के बाद भाई बहन बचते हैं। अंशु का एक भाई था जो लगभग नहाने गया था कहीं पे और किसी तीर्थ स्थान पे, और वहाँ जब वो जाता है तो वो नदी में डूब के वो भी भगवान को प्यारा हो जाता है। तो अंशु की जो जीवन आगे का जीवन का है ना बात, तो बहुत दर्दनायक जीवन है। लेकिन अंशु का जब शादी था तो अंशु के आँख से एक भी आंसू नहीं गिरा। बहुत लोग बोल रहे थे कैसी लड़की, इसको अपने माँ बाप की याद नहीं आई, मतलब ट्रोलिंग का इसको शिकार हुआ। कमेंट भी बहुत आए कि पहली बार ऐसी लड़की देख रहे देख रहे हैं कि ये लड़की रो ही नहीं रही, इसकी आँख से आंसू ही नहीं निकल रहा है। तो बहुत लोग उस टाइम ये भी बोल रहे थे कि इसने इतना दर्द सह लिया है, शायद इसके आँखों का आंसू सूख गया है, इसके वजह से नहीं रो रही। आप पहले का वीडियो अंशु का उठा के देख सकते हैं जिसमें सचिन सचिन की माँ रो रही थी तो वो हंस रही थी। वहीं पे विदाई के टाइम भी वो हंस रही थी, कन्यादान के टाइम भी जब लड़का लड़की खड़े होते हैं ऐसा कुछ रहता है, उस टाइम भी वो हंस रही थी। तो बहुत लोग बोलते थे कि माँ बाप की तो कमी महसूस होती है, लेकिन अभी सबका अपना एक रहता है राय, तो उसमें बहुत लोग बोले नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो वो उसका आँख का पानी सूख गया, कितना रोएगी लड़की, रो रो के थक गई है। लेकिन अंशु का जीवन ससुराल जाती है सब अच्छा रहता है, अच्छा अच्छा ब्लॉग आता है। अंशु को जहाँ मैं एक बात बता दूँ, अंशु का घर का शायद कोई भी काम नहीं आता, जहाँ पे हर लड़की को आना चाहिए। एक शादी के बाद तो नियम ही रहता है कि हमको जिम्मेदारी उठाना ही पड़ेगा, आए या ना आए, उस जो जिम्मेदारी रहता है, चाहे मैं हूँ शादी करके आई या कोई भी हो, हमें उस चीज़ में ढलना ही पड़ेगा अगर शादीशुदा ज़िंदगी बचाना है तो। अंशु उसके बाद ससुराल से जाती है घूमने, कश्मीर जाती है, sachin Manisha किट्टू अमित सबके साथ घूमने जाती है, अच्छे अच्छे ब्लॉग आते हैं। और वहाँ पे भी अंशु एक दो बार इमोशनल होती है बहुत अपने भाई को याद करके, क्योंकि वो पानी का सीन देख के उसको अपना भाई याद आ रहा था। वहाँ से आने के बाद अंशु का सब ठीक था, नॉर्मल था। अंशु सचिन के घर अम्बाला गई थी। उसके बाद अम्बाला से अपने सिवान घर गई थी, फिर सूट पे ही अंशु चली गई ससुराल, जहाँ पे जो उनकी सचिन की माँ है वो भी बोलते नजर आई थी कि अंशु को सूट पे नहीं जाना चाहिए था, अभी शादी को कितना दिन हुआ था, वो भी ये चीज़ बोली थी। और अंशु, मैं वीडियो देखी थी, अंशु जैसे ही गाड़ी से उतरती है तो अपनी सासू माँ का तुरंत पैर नहीं छूती है और एक जैसे कि बहुत पुराना हो गया है इंसान, वैसे ही ऐसे ऐसे माथे को लगाते हैं। हम लोग में क्या रिवाज रहता है, नहीं नहीं बहू पैर दबा दबा दो चार बार पैर छूती है। तो जहाँ अंशु बोलती है अरे मैं पैर छूना ही भूल गई, तो उनकी सासू माँ और जो थी कोई था और वो बोली कोई बात नहीं, नहीं नहीं भी पड़ोगी तो कोई बात नहीं, वो लोग ऐसा ही बोले। लेकिन कोई भी किसी को भी नहीं पसंद आएगा कि एक नई बहू और बड़ा बेटा हो घर में, कोई ऐसे आए तो सबकी सास का देखो अरमान रहता है। या मैं अंशु की बुराई नहीं कर रही हूँ, एक सामाजिक तौर पे बोलती हूँ, हर इंसान का एक ख्वाब रहता है, जब ही मेरे घर में कोई ऐसे आए तो नहीं पसंद किया जाएगा। वहीं पे अंशु को देखा गया दो दिन बाद खाना बनाते हुए। अब उस खाना बनाने में ऐसा क्या हो गया, अंशु जाती है पूड़ी वीड़ी उनकी सास जो रहती हैं सिखाती हैं और नॉर्मली बोल रही थी सीख जाओगी, अपना उसको पलटने तक पूड़ी नहीं आ रहा था, शायद अंशु काम नहीं किए। उसके बाद से अंशु का रोने का एक वीडियो आता है जिसमें अंशु बोलती है कि शायद मैं इन लोग पे बोझ बन जाऊंगी, ऐसे वैसे करके। फिर अंशु उसमें कंटिन्यू रो रही थी। फिर उसके बाद बोल रही थी शायद मैं इन लोग पे बोझ हूँ, मैं नहीं रह पाऊँगी, मेरे को कुछ नहीं आता, ये लोग भी मेरे से दूर हो जाएंगे, ऐसे ऐसे बहकी बातें कर रही थी और कंटिन्यू रोना उसका स्टार्ट था। उसके बाद फिर अंशु अपने भाई को याद करके, राखी का समय था, अंशु रो रही थी। कोई भी लड़की अपने भाई को देखो राखी का जब टाइम आता है तो रोता ही, मेरा ही भाई अभी दूर ही है थोड़ा, नहीं आया राखी पे तो रोना आ रहा था। तो अंशु का भाई तो नहीं है तो कोई भी रोएगा। तो सचिन अंशु का वीडियो देखने के बाद जाते हैं उससे राखी बनवाने, क्योंकि अंशु का रोना शायद सचिन को नहीं अच्छा नहीं लगा, शायद सचिन का दिल आप लोग जानते हैं। तो अंशु को वहाँ गए, हंसी मजाक के उसको शांत करवाए। उसका पति परिवार में बोलती बहुत अच्छा है। अगर अंशु डिसीजन ले रही अपना ससुराल छोड़ने का तो समझ लो बहुत बड़ी गलती करी, क्योंकि देखो सास कुछ ना कुछ तो बोलेंगे, शुरू में किसको एडजस्ट करने में नहीं पड़ता। उसके बाद अंशु आती है राखी बांधने अपने भाई यहाँ पे सचिन को, वहाँ से जब सचिन आ जाते तो अभी राखी था ना, तो राखी पे सिवान आती है अंशु। उसके बाद आज अंशु का एक ब्लॉग आता है जिसमें बोलती है कि मैं अपने पास्ट को नहीं भूल सकती, ऐसे करके कुछ उसका वो था। और अंशु रोए जा रही थी, बोल रही थी मुझे माफ़ कर दो, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और मैं आपको, आप अपने पति को बोल रही थी आप खुश रहिए, मेरे लिए मत परेशान होइए, मैं बहुत जल्द आ जाऊंगी, मैं कुछ पूरा करना चाहती हूँ, बहकी बहकी बात कर रही थी।
और बोल रही मैं कहाँ जाऊँगी, मैं किसी को नहीं बता के जाऊँगी, मैं जाने वाली हूँ, मैं अपने पापा का सपना पूरा करूँगी। और मेरे पापा भी खुद के तलाश कर रहे थे, लेकिन उनका भी तलाश पूरा नहीं हुआ, मेरी भी तलाश पूरी नहीं हुई और मुझे बद्दुआ लग गई। अब किसकी बद्दुआ, कौन सी बद्दुआ, मुझे भी बद्दुआ लग गई। अब बहुत लोग चाहते थे कि मेरी ज़िंदगी से खुशियाँ चली जाए, तो मैं भी खुशियाँ मेरी ज़िंदगी से चली गई। बहुत लोग मेरा ये हालत देख के खुश होंगे, बद्दुआ देने वाले खुश हो जाएंगे। ऐसी ऐसी बातें अंशु कर रही थी, गोल मटोल बातें कर रही थी, बोल रही थी अपने पति को कि आप मत परेशान रहिएगा, आप खुश रहिएगा और मैं आप आपके मतलब वे साफ बोली कि मैं अपने पति की वजह से परेशान नहीं हूँ। तो शायद उस दिन के बाद से ससुराल में खाना बनाने के बाद से कुछ हुआ होगा, सास कुछ बोली होगी कि तुमको भाई सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि ससुराल में कोई भी किसी को बैठा के बहू को कभी भी नहीं खिलाएगा। लिख के ले लो, जिम्मेदारी तो उठाना पड़ेगा। उसी में कमेंट की बात करूँ तो बहुत लोग बोले थे जब तक ये बैठ के इसको चाय पानी खाना मिल रहा था तब तक ठीक था, उसके बाद से इसका रोना चालू हो गया। और मैं ब्लॉग के हिसाब से बात करूँ तो अंशु को सब एक बच्चे की तरह ट्रीट कर रहे थे। वो उनकी दादी सास रहती थी, उनके सामने ही पैकेट फाड़ के बिस्किट खाना, नमकीन खाना, जो कि हमारे में नहीं। अंशु भी राजपूत है, मैं भी राजपूत हूँ, तो हमारे में बहुत शुरू में बहुत ये सब चीज़ें किया जाता है कि अगर कोई बड़ा बैठा तो उनके साथ हम बैठ नहीं सकते, खड़ा हो जाते हैं, जब तक वो खाएगा नहीं हम नहीं खा सकते। तो मेरा और अंशु का अगर एक ही कास्ट है तो बहुत चीज़ डिफ़िकल्ट रहता है शुरू में हर लड़की के लिए, लेकिन अंशु के लिए कुछ ऐसा नहीं था, नॉर्मल था। और बात किया जाए अंशु के सक्सेस का, तो बोलते हैं ना जिसको जितना जल्दी नाम फेम सब मिल जाता है तो उसको वो चीज़ का कदर नहीं रहता। तो अंशु को सोचो, मैं नहीं बोलती उसके ज़िंदगी से बहुत सी खुशियाँ गई हैं, खुशियाँ, लेकिन उसके ज़िंदगी में कुछ यूट्यूब आया, एक यूट्यूबर बनना सबके बस का बात नहीं रहता, एक सपना रहता। कहीं ना कहीं सचिन की वजह से उसका वो सपना पूरा हो चुका है। लेकिन अब अंशु का अलग ही धुन है, बोलती है अब यूट्यूब ही मेरा सहारा है। तो एक्चुअली मैं बोलूँ तो उसको अपने ससुराल पे ध्यान देना चाहिए। अच्छे से अच्छे लड़कियों की ज़िंदगी में नई नई शादी में प्रॉब्लम आती है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा किसको किसको शादी के बाद थोड़ा प्रॉब्लम हुआ था। मुझे तो भाई एडजस्ट करने में टाइम लगा था, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, नहीं मेरा आराम से हो, मुझे भी बहुत टाइम लगा था। ऐसा लगता था कभी कभी नहीं मेरे सब ये शादी नहीं निभा पाएगा, छोड़ के भाग जाऊँ, ऐसा होता है शुरू में हर लड़कियों के साथ, लेकिन उसके बाद ही वही हम लोग को अच्छा लगने लगता है, वही हमारा परिवार हो जाता है। तो अंशु क्या अपना रिश्ता तोड़ने वाली है, लेकिन ऐसा मुझे नहीं लग रहा है कि तोड़ेगी, क्योंकि उन लोग का लव मैरिज है। जो भी है अंशु को थोड़ा बच्चे से निकल के बड़ा बनना चाहिए। रोएगी, सब समझते हैं कि उसको दुख तकलीफ बहुत है, लेकिन रोने से क्या हुआ।
तो चलिए जो भी है अंशु को सब लोग कमेंट करो और समझाओ भाई कि अपने शादीशुदा ज़िंदगी पे ध्यान दे और ससुराल पे ध्यान दे, क्योंकि इतनी अच्छी ससुराल किसी को नहीं मिलेगा। अब कैमरे के पीछे की सच्चाई क्या है, उसको किसने क्या बोला है। और वही बेबी बोल रही थी कि मुझे क-, कोई कुछ बोल देता है तो मुझे मेरे बात मेरे दिल पे लग जाता है। तो बहन देखो, सबको दिल पे बात रख-, लगता है, ऐसा कोई नहीं है। अब कोई उस चीज़ को भुला के आगे बढ़ जाता है और तुम लेके बैठ रही हो, क्योंकि तुम्हारे पास देखो यूट्यूब है, सबके पास यूट्यूब नहीं रहता। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। बाबा दोस्तों रखिए अपना ख्याल।